कि नीतीश कुमार आखिर किस तरह के मानसिकता के साथ गुजर रहे हैं और क्या कुछ होने वाला है। राजनीतिक इतिहास में कि इतने सारे दल, यानी इतने सारे दल यानी Bihar के ये सभी दल एक साथ खड़े हैं। जो नीतीश कुमार के विरोधी थे वो भी हैं और नीतीश कुमार के समर्थन में थे वो भी हैं। जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान, ये सभी एक खेमे में हैं और नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी इन, दो, इन दोनों को, तीनों को लेकर के आगे बढ़ने की प्रयास में लगी हुई है। भारतीय जनता पार्टी ने यह साफ कर दिया है कि इस बार वो नीतीश के कंधे पर बंदूक रख करके नहीं चलाना चाहते। चार सीट जीत करके मुकेश सहनी आ सकते हैं, तो बाकी के लोगों का क्या होगा? इन सभी परिस्थितियों को अगर ध्यान से देखा जाए तो एक बात साफ साफ नजर आती है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं और लेकर के हाजिर हुए हैं मुद्दा गरम है। आखिर मुद्दा क्यों गरमाया हुआ है और उसके पीछे की कहानी क्या है, हम इस बात को आपके सामने आज रखने वाले हैं, क्योंकि जब हम ये खबर कर रहे होंगे तब नीतीश कुमार अपने राज्य कार्यकारिणी के सदस्यों के साथ बैठ करके मंत्रणा कर रहे होंगे। हम पिछले बहत्तर घंटे से लगातार आपको ये बता रहे हैं कि नीतीश कुमार आखिर किस तरह के मानसिकता के साथ गुजर रहे हैं और क्या कुछ होने वाला है। एक तरफ जहां नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला लें, इसकी चर्चा जबरदस्त चल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी अब पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। भारतीय जनता पार्टी लगातार नीतीश कुमार को मॉनिटर कर रही है, हम ये बात आपको कब से बता रहे हैं, और उस मॉनिटरिंग में अपना इरादा भारतीय जनता पार्टी भी कहीं ना कहीं साफ कर चुकी है। भारतीय जनता पार्टी ने एक बात तो साफ साफ कर दिया है कि किस तरह से नीतीश कुमार से इस बार निपटना है। हमने आपको पहले बताया था कि 2020 और 2015 जैसी परिस्थितियां नहीं होने वाली है, न ही 2010 वाली परिस्थिति पैदा होने देना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। 2010 की अलग परिस्थितियां थी, 2005 की अलग परिस्थितियां थी और 2020 में परिस्थिति बिल्कुल भिन्न थी। इन सभी परिस्थितियों को अगर एक जगह आप लेकर के आए तो नीतीश कुमार पिछले कई चुनाव से कमजोर हुए हैं। अगर विधानसभा की बात करें तो लोकसभा के चुनाव में चूंकि नीतीश कुमार का चुनाव नहीं था, ये चुनाव नरेंद्र मोदी का था, इसलिए आप आंकड़ों में देख रहे होंगे कि लगातार जिस पर फोकस कर रहे हैं नीतीश कुमार, जिस एक विषय वस्तु को लेकर के वो दबाव बनाने की राजनीति कर रहे हैं, वो है कि लोकसभा में 12 सीटें जीतने के बाद नीतीश कुमार करीब बहत्तर सीटों पे जो विधानसभा की हैं उस पर आगे चल रहे हैं। ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के लिए और भारतीय जनता पार्टी के लिए ये थोड़ा सा कहा जाए तो एक दूसरे से कंट्राडिक्शन की बात हो सकती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी बारह सीटें जीती है लेकिन उसको बहत्तर सीटों पे नहीं, कुछ कम सीटों पे विधानसभा की बढ़त मिली है। अब इसी को कैश करने में नीतीश कुमार ये चाह रहे हैं कि इस बार समझौता हो जाए तो वो अधिक सीटों पर चुनाव लड़ें या फिर वक्त से पहले चुनाव कराने की भी बात चल चल रही है। इन सभी बातों से भारतीय जनता पार्टी इनकार कर रही है। अब हमने आपको बताया था कि नीतीश कुमार आज की बैठक के बाद क्या फैसला लेते हैं, इस पर नजर सबकी बनी हुई है। लेकिन उससे पहले भारतीय जनता पार्टी भी इस बार पूरी तरह से मजबूती के साथ कमर कसे हुए है। हमने आपको यह भी बताया था ये पहला अवसर होगा राजनीतिक इतिहास में कि इतने सारे दल, यानी इतने सारे दल यानी Bihar के ये सभी दल एक साथ खड़े हैं। जो नीतीश कुमार के विरोधी थे वो भी हैं और नीतीश कुमार के समर्थन में थे वो भी हैं। जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान, ये सभी एक खेमे में हैं और नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी इन, दो, इन दोनों को, तीनों को लेकर के आगे बढ़ने की प्रयास में लगी हुई है। क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जो वर्तमान परिस्थितियां बनी है उसमें भारतीय जनता पार्टी ने यह साफ कर दिया है कि इस बार वो नीतीश के कंधे पर बंदूक रख करके नहीं चलाना चाहती है। वो इस लड़ाई को अपने डायरेक्ट सीधे सीधे लड़ना चाहती है तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद। लालू प्रसाद के 30 प्रतिशत वोटरों में सेंधमारी शुरू हो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी को यह बात पता है कि यह मौका है जब नीतीश कुमार को साइड में बिठा करके और खुद से लीड लेकर लेकर के अगला जो चुनाव है विधानसभा का Bihar का वो लड़ा जाए। इससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली बार की हमने अभी आपको बताई थी। अब इसके पीछे के कारण, कारण क्या है हम आपको बता रहे हैं कि आपने देखा होगा कि अचानक से एक बार फिर नीतीश कुमार पर हमले राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से बंद हो गए। उनकी नीतियों का भले ही चर्चा हो रही हो, लेकिन नीतीश कुमार पर जो सीधे अटैक हो रहे थे नीतीश कुमार के तबीयत को लेकर के, उनके कार्यशैली को लेकर के, उनके चुप्पी को लेकर के, उनके साथ जो भाजपा के व्यवहार है उनको लेकर के, वो सब बातें धीरे धीरे करके अब ठंडे बस्ते में आ गई हैं। अब नीतियों का विरोध हो रहा है राजद की तरफ से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार अटैक कर रही है। भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार को साइड करके अब तेजस्वी यादव सीधी लड़ाई में उतर गई है और यही कारण है कि आपने पोस्टर एक देखा होगा, लापता है तेजस्वी यादव, इसका पोस्टर लगाया गया था, जो लोग खोज करके उन्हें राघोपुर लेके आएगा उसको इनाम दिया जाएगा वगैरह वगैरह, ये सब बातें चल रही थी। लेकिन इन सीधी लड़ाई में फायदा और घाटे की अगर कसौटी पर दोनों को कसते हैं आप, तो 2020 में अगर भारतीय जनता पार्टी, ये हाइपोथेटिकल है, बार बार मैं बता रहा हूं आपको, लेकिन अगर नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी ने अगर चिराग पासवान को भी शामिल किया होता तो निश्चित रूप से चिराग पासवान 7 और 11 सीट पर नहीं लड़ते। उनका डिमांड 35 सीट था, उसमें से अगर 30 सीट भी मिल गया रहता तो आप समझ सकते हैं 7 सीट लेकर के 4 सीट जीत करके जब जीतन राम मांझी आ सकते हैं, 11 सीट पर चार सीट जीत करके मुकेश सहनी आ सकते हैं, तो बाकी के लोगों का क्या होगा? इन सभी परिस्थितियों को अगर ध्यान से देखा जाए तो एक बात साफ-साफ नजर आती है कि आज की इस बैठक के बाद बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो सामने खोल करके आएंगी और जिन पर चर्चा होगी। इस चर्चा और इस पूरे मामले में भारतीय जनता पार्टी ने अपना स्टैंड स्पष्ट कर दिया है। नीतीश कुमार की शर्त पे इस बार सीट शेयरिंग का समझौता नहीं होगा और ये बातें अब लगभग क्लियर हो चुकी हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि झारखंड वाले मामले पर भले ही जनता दल यूनाइटेड की तरफ से ये बातें कही जा रही हो कि वो एनडीए के तहत पांच सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लगातार लोगों, लोग ज्वाइन कर रहे हों झारखंड से, लेकिन अभी तक ये बात फाइनल नहीं हुई है। नीतीश कुमार की शर्त पर अभी भी कुछ नहीं हुआ है और दूसरी तरफ नीतीश कुमार से ज्यादा अब चंद्रबाबू नायडू पर फोकस कर दिया है भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने। इसके पीछे की भी कहानी आप समझ रहे होंगे कि चंद्रबाबू नायडू को अपने साथ रखना है। नीतीश कुमार अगर छठा पटक करते भी हैं तो बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ना है। चिराग पासवान को लेकर के जो बातें चल रही थी उसको भी मेटलाइज कर लिया गया है। चिराग पासवान एक बार फिर से नरेंद्र मोदी के इर्द गिर्द घूमने लगे हैं, हालांकि वो पहले से भी घूमते नजर आ रहे हैं, लेकिन जो बीच में उनकी पार्टी टूटेगी, ये होगा वो होगा, वो सारी बातें वैनिश हो गई हैं। इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ रहने को लेकर के नीतीश कुमार की पार्टी में एक बड़ा तबका है जो तैयारी कर रहा है या उस पर दबाव बना के रखा हुआ है। हालांकि कुछ लोग उसमें वो भी हैं जो आने वाले 2020 के चुनाव में अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ रहते हैं तो उसका घाटा गिराने की कोशिश कर रहे हैं। इन सभी बातों को लेकर के आज जब नीतीश कुमार बैठेंगे तो वो बहुत सारी बातों को करेंगे। हालांकि इस बीच में आपने देखा होगा आज से पंद्रह दिन पहले नीतीश कुमार ने एक बार फिर से नरेंद्र मोदी की बड़ाई की थी और उस बड़ाई में नीतीश कुमार ने कहा था कि राम मंदिर बन गया, अब सीता माता का भी मंदिर बन जाए, जिससे कि एक कॉरिडोर बना दिया जाए कि वहां से अयोध्या से सीता माता की धरती पर आने जाने में सुविधा हो और पर्यटक जो है वहां से सीधे यहाँ पहुंच जाए। खैर, इन सभी बातों को लेकर के जो परिस्थितियां बनी है उसमें एक तरफ नीतीश कुमार के आज के फैसला है और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का इरादा है जो बिल्कुल साफ क्रिस्टल क्लियर नजर आ रहा है कि वो इस बार किसी को छोड़ना नहीं चाहती है और अगर छोड़ने की जरूरत पड़ी तो वो इन तीनों के अलावा नीतीश कुमार को ही छोड़ेगी, क्योंकि नीतीश कुमार इस बार जब वापसी अगर करते हैं कहीं इंडिया गठबंधन में तो नीतीश कुमार अपने पंद्रह प्रतिशत वोटों के साथ नहीं जाएंगे, क्योंकि बीच में प्रशांत किशोर की एंट्री कहीं ना कहीं दोनों ही भाई को डैमेज कर रही है, चाहे वो लालू प्रसाद हो या फिर नीतीश कुमार हो। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार राजनीतिक रूप से काफी परिपक्व हैं, चाणक्य उन्हें कहा जाता है, वो क्या फैसला लेते हैं? फैसला तो एक ही बात पर है कि नीतीश कुमार यदि एनडीए में रहते हैं तो उन्हें अपनी शर्त पे नहीं बल्कि इस बार उनको एनडीए घटक दल के शर्त पे समझौता करना होगा और उसी के अनुसार चलना होगा। भले मुख्यमंत्री की कुर्सी उनको सबने दे, दे दिया हो, सबने स्वीकार कर लिया हो, लेकिन सीट उनके हिसाब से नहीं बटेंगे, ये बात भी क्लियर है। अब देखना होगा कि आज नीतीश कुमार इस मीटिंग के खत्म होते होते तक क्या फैसला लेते हैं। जुड़े रहिए Bharatlive के साथ, हमारी नजर पूरी तरह से बनी हुई है इस पूरी घटना पर। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।